नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का MS current affairs YouTube channel पर स्वागत है। प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम वीडियो 2018 के पेपर को देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम टॉप 50 हिंदी के प्रश्नों को कवर करेंगे और एक-एक प्रश्नों को अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं और इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए प्यारे बच्चों, हम प्रश्नों को देखते हैं। देखिए, पहला प्रश्न हिंदी में पूछा गया था, अमेंडमेंट के लिए सटीक हिंदी अनुवाद है। तो देखिए, चार ऑप्शन दिए गए थे, इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन बी, संशोधन। वहीं अगर हम लेफ्ट साइड देखिए, लेफ्ट और राइट दोनों को एक साथ देखते हुए चलते हैं ताकि थोड़ा जल्दी हो सके क्वेश्चन। उर्वशी किसका काव्य है? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन सी, रामधारी सिंह दिनकर। अगला प्रश्न पूछा गया है, सूर सागर के रचयिता कौन हैं? तो देखिए, इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन डी, सूरदास। बहुत आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं। तीसरा प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में रीतिकाल का कवि कौन है? तो रीतिकाल का कवि कौन है? वो है बिहारी। अगला प्रश्न पूछा गया है, उसने कहा था कहानी के लेखक हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। देखिए, सातवां प्रश्न पूछा गया है, जगत का अर्थ है। तो जगत का अर्थ होता है संसार। वही अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्न में अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? तो देखिए, अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से होते हैं? य, र, ल, व। तो देखिए, ऑप्शन में व है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। वही आठवां प्रश्न पूछा गया है, निष्फल का आशय क्या है? तो निष्फल का आशय होता है व्यर्थ। ठीक है। वही बारहवां प्रश्न पूछा गया है, अल्प प्राण व्यंजन कौन सा है? तो देखिए, अल्प प्राण और महाप्राण ये दो होते हैं। तो अल्प प्राण का क्या होता है? देखिए, इसका ट्रिक होता है एक तीन पाँच, यानी कि जैसे क से लेकर आप ज्ञ तक पढ़ते हैं, क ख ग घ अंग, तो एक तीन पाँच यानी कि क ग और अंग ये आपके अल्प प्राण होंगे। अब बाकी जो दो बचेंगे, दो और चार, वो आपके महाप्राण होते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन में क्या है, ग, यानी कि बी इज राइट आंसर. तो ध्यान रखिएगा, अल्प प्राण और महाप्राण दो होते हैं। पहला होता है अल्प प्राण में कौन कौन से होते हैं, एक तीन पाँच, यानी कि जब क से लेके आप ज्ञ तक लिखेंगे तो क आएगा पहले नंबर पे, ख आएगा दूसरे नंबर पे, ग आएगा तीसरे नंबर पे, घ आएगा चौथे नंबर पे, वहीं अंग आएगा पांचवें नंबर पे। तो क ग अंग ये आपके अल्प प्राण है, ख और घ ये आपके महाप्राण है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न पूछा गया है, सुख के खेतों को हरा भरा और प्रफुल्लित करने का अर्थ है। चार ऑप्शन दिए हैं, जीवन को सुखमय बनाना, जीवन को दुखमय बनाना, खेतों की सिंचाई करना, जीवन को संकट में डालना। देखिए कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया है, सुख, सुख के खेतों को हरा भरा और प्रफुल्लित करना, तो इसका क्या मतलब है, जीवन को सुखमय बनाना। ठीक है, वैसे आप सब भी कमेंट में बताइएगा कि नौवें का क्या राइट आंसर होगा। चलिए अगला देखते हैं। देखिए निम्न में घोष वर्ण कौन सा है। तेरहवें का प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन ए ज। कैसे है अब इसको समझते हैं। देखिए दो होते हैं, एक सघोष होता है, एक होता है अघोष। अघोष होता है एक और दो, एक और दो, यानी कि क ख च छ ट ठ, मतलब पहले जो पहले दो शब्द होते हैं वो आपके अघोष होते हैं, उसके बाद जो होते हैं वो सघोष होते हैं। तो इसमें जैसे ऊपर आपने देखा अल्प प्राण और महाप्राण का, अल्प प्राण का क्या देखा था, एक तीन पाँच, ठीक है। उसी तरीके से इसमें क्या होगा, घोष सघोष, घोष को घोष को सघोष भी कहते हैं, इसे भी ध्यान रखिएगा। तो घोष आपका है तीन चार पाँच, अघोष क्या होगा, एक और दो, ठीक है। तो इसमें क च ट ये आपके नहीं होंगे, ज आपका घोष वर्ण है। चलिए अगला देखते हैं, दसवां प्रश्न, निम्न में दीर्घ स्वर है। दीर्घ मतलब क्या होता है, बड़ा। तो देखिए इसमें बड़ा कौन सा है, ई, बड़ा ऊ, ये सब आपका दीर्घ होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। वहीं अगला देखते हैं, निम्न में ओष्ठ्य वर्ण कौन सा है। ओष्ठ यानी कि ओठ से बोला जाए तो देखिए प फ ब भ म ये सब आपके ओष्ठ वर्ण होते हैं। इसी के साथ साथ उ ये भी आपका ओष्ठ वर्ण है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में योग रूढ़ शब्द है। बच्चों ध्यान से समझिएगा, मैं जो बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। देखिए, एक होता है रूढ़ शब्द, एक होता है यौगिक शब्द और तीसरा होता है योग रूढ़ शब्द। तो यहाँ प्रश्न पूछा है योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द का मतलब होता है कि ऐसे शब्द जिसका दूसरा अर्थ भी निकलता हो। जैसे हमने कहा नीलकंठ, तो हमने नीलकंठ कहा तो नीलकंठ किसको कहा जाता है? महादेव को। जैसे मैं बोलूं लंबोदर, तो लंबोदर किसको बोलते हैं? भगवान गणेश जी को। ऐसे ही मैं बोलूं दशानन, तो दशानन किसको बोला जाता है? रावण को। कहने का मतलब ऐसे शब्द जो बोले तो बोल तो रहे हैं शब्द, लेकिन अर्थ उसका किसी व्यक्ति विशेष के लिए निकल रहा है, ऐसे शब्दों को हम योग रूढ़ बोलते हैं। अब यहाँ जलज, जलज क्या है? जलज देखिए, जलज का मतलब होता है कमल, यानी कि ये पर्यायवाची है कमल का। ठीक है, तो हम जलज बोल रहे हैं लेकिन अर्थ क्या निकल रहा है? कमल। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। रसोइयाँ, रसोइयाँ में प्रत्यय है। देखिए प्रत्यय उपसर्ग आपको अगर नहीं आता तो इसके लिए सबसे अच्छा आपके पास है, आप संधि पढ़िए। जब संधि विच्छेद करना आप सीख लेंगे तो प्रत्यय और उपसर्ग बहुत आसानी से आप कर ले जाएंगे। अब यहाँ लिखा है रसोइयाँ, तो रसोइयाँ में जब आप या को हटाएंगे तो रसोई, रसोई घर, रसोई घर से ही बना है रसोइयाँ। ठीक है, तो रसोइयाँ जब आप लिखेंगे तो बड़ी ई हो जाएगा, या हटेगा तो बड़ी ई हो जाएगा, और उसी को हटाने के लिए छोटी ई और या, ईया बोला जाता है। तो रसोइया में प्रत्यय हो जाएगा ईया। एक बात और बता दूं, प्रत्यय का मतलब होता है किसी शब्द के अंत का, और उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के पहले का शब्द। यानी कि रसोइया में अगर आप देखें तो अगर मैं ऐसे ही बताऊं नॉर्मली, तो र आपका उपसर्ग साइड में जाएगा और या आपका प्रत्यय की तरफ जाएगा। यानी कि जब उपसर्ग पूछा जाए तो आगे वाले पार्ट को देखा जाता है और प्रत्यय पूछा जाए तो पीछे वाले पार्ट को देखा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। महोत्सव, महोत्सव का संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए महोत्सव का संधि विच्छेद होगा महाधन उत्सव। ध्यान रखिएगा संधि विच्छेद में एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा बच्चों कि हम जब भी संधि करते हैं, दो शब्दों को ब्रेक करते हैं, दो शब्दों को तोड़ते हैं, तो तोड़ते समय एक शब्द हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी हम जिस चीज़ को तोड़ रहे हैं उसका अर्थ निकलना चाहिए। यानी कि जैसे महोत्सव को हमने लिखा महाधन उत्सव, तो देखिए उत्सव, उत्सव एक अर्थ है, ठीक है, उत्सव यानी कि हम उत्सव मनाते हैं, ठीक है, तो एक अर्थ निकल रहा है। ऐसा नहीं कि कुछ भी हम ब्रेक कर दें, नहीं, जब भी ब्रेक करिएगा तो उन दोनों का अर्थ जरूर निकलना चाहिए, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा शब्द तत्सम है? तो देखिए तत्सम की एक ट्रिक मैं आपको बता दूं, वैसे तो ये ट्रिक नहीं, इसको आपको पढ़ना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं। देखिए जब भी छतरी वाला छ आए, ठीक है, छ, त्र, व, इस तरह के शब्द आते हैं तो ये तत्सम होता है, अक्सर करके तत्सम में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए क्षेत्र आपका तत्सम होगा, वहीं क्षेत्र छ का तद्भव क्या होता है, ख होता है, जैसे क्षेत्र का खेत हो जाएगा तत् तद्भव। चलिए अगला देखते हैं, बैलगाड़ी में समास है। तो देखिए बैलगाड़ी में समास क्या होगा, बैल और गाड़ी दो से मिला है, दो शब्द बने हैं, बैल की गाड़ी, कैसी गाड़ी, बैल की गाड़ी, तो ये कौन सा समास हुआ, तत्पुरुष समास। क्यों तत्पुरुष हुआ, क्योंकि हम पढ़ते हैं कि जब भी कोई शब्द में जब हमें लगता है कि जैसे राजपुत्र, राजा का पुत्र, तो कौन सा समास होगा, तत्पुरुष समास। चलिए अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो देखिए यहाँ तद्भव शब्द पूछा जा रहा है, तद्भव का मतलब होता है हिंदी शब्द, तो यहाँ जीभ, जीभ को कहते हैं तद्भव, वहीं अगर तत्सम पूछा जाए तो जिह्वा हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, आगमन में उपसर्ग है। आगमन, अभी मैं ऊपर बता रहा था कि जब भी प्रत्यय और उपसर्ग पूछे तो उसका संधि करिए, और संधि करते समय क्या ध्यान रखना है कि एक अर्थ निकलना चाहिए सही सही। अब यहाँ देखिए आगमन में उपसर्ग पूछा है, उपसर्ग जैसे कि हम जानते हैं कि पहले का शब्द, तो पहले क्या है आ, अगर हम आ को निकाल दें तो क्या बचता है, गमन। गमन, देखिए गमन एक सार्थक शब्द है। कैसे, हम कभी सुने होंगे कि किसी ने गमन कर लिया, पैसे का गमन कर लिया, ठीक है। तो इसलिए हम जब भी संधि करते हैं तो उसकी, उसमें कोई ना कोई सार्थक शब्द निकलना चाहिए। तो यहाँ आगमन में उपसर्ग क्या होगा, आ होगा। अगला देखते हैं, निम्न में कौन सा शब्द देशज है। देखिए यहाँ प्रश्न को पढ़िए और मन लगाकर अच्छे से पढ़िए और समझते चलिए कि हम एग्जामिनर पूछना क्या चाहता है, प्रश्न पूछ क्या रहा है। निम्न में कौन सा शब्द देशज है, यानी कि देसी, तो गोबर, घोड़ा, हल्दी, ये सब तो है ही, लेकिन कटोरा जो है ये देशज शब्द है, यानी कि ऐसा शब्द जिसका कोई जो मतलब किसी कहीं आपको ये अपने से बनाया गया है, ना कि इसको कहीं ये किसी कहीं से आपको इसका अलग से कहीं इसको मिलेगा, लिखा हुआ आपको मिलेगा। ये बोलचाल की भाषा में चल चलन में आ गया। देशज शब्द इसी को कहते हैं। कटोरा, खिड़की, लोटा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में कौन सा शब्द विदेशी है? विदेशी शब्द कौन सा है? तो इसमें देखिए सही उत्तर है ऑप्शन ए टिकट। ऐसे ही रेल, ये भी आपका विदेशी है। लालटेन, ठीक है। आप सब कमेंट में और भी सब बताइएगा विदेशी शब्द कौन-कौन से हैं। अलमारी बताइएगा कौन सा शब्द है। अलमारी, गमला, आलपीन, बाल्टी, ये सब कौन से शब्द हैं। रिक्शा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। रिक्शा कौन सा शब्द है। कैंची, चाकू, ये सब बताइए कौन सा शब्द है, कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में प्रेरणार्थक क्रिया है। देखिए अब बात करते हैं प्रेरणार्थक। प्रेरणार्थक क्रिया में बच्चों ध्यान रखिएगा, दो बहुत आसान से ट्रिक बता रहा हूँ। पहला आना वाना, पहला आना, दूसरा वाना। ये शब्द जब मूल क्रिया में आप लगाएंगे तो उससे बनने वाला शब्द आपका प्रेरणार्थक क्रिया कहलाता है। जैसे यहाँ लिखा है गिराना, तो गिराना का मूल क्रिया होगा गिरना। गिरना में क्या जुड़ा गया है? आना, गिराना। और वहीं वाना लगा देंगे तो गिरवाना। तो ये आपका प्रेरणार्थक क्रिया होता है। जैसे पढ़ना, तो पढ़ना में क्या होगा? पढ़, पढ़ना का पढ़ाना, और दूसरा क्या होगा? पढ़वाना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में संज्ञा शब्द है। तो संज्ञा आपको पता है, आपने पढ़ा होगा कहीं नाम, किसी का नाम, स्थान का नाम, जगह जो भी होता है वो संज्ञा कहलाता है। इंग्लिश में पढ़े होंगे ना, noun is the name of any person, place or things. तो यहाँ क्या है? सभा। सभा आपका क्या है? संज्ञा है। वहीं अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में अव्यय है, तो अव्यय कौन सा है? ठीक। ठीक जो है आपका अव्यय है। राइट आंसर है ऑप्शन बी।
अगला देखते हैं, निम्न में सर्वनाम शब्द है। तो देखिए सर्वनाम क्या होता है, जहाँ संज्ञा के स्थान पे प्रयुक्त किए जाने वाले शब्द को हम सर्वनाम कहते हैं। तो देखिए बहुत आसान है, कौन। जैसे हम कहें राम पढ़ रहा है, लेकिन अभी हमें हम पूछे कौन पढ़ रहा है, तो कौन क्या हो गया, सर्वनाम हो गया। वहीं अगला प्रश्न देखते हैं, पक्षी का पर्यायवाची। तो पक्षी का पर्यायवाची होता है विहग। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में विशेषण शब्द है। विशेषण शब्द कौन सा है, उचित। ठीक है, जो विशेष्य की विशेषता को बताता है वो आपका विशेषण कहलाता है। जैसे काला घोड़ा, तो घोड़ा की विशेषता कौन बता रहा है, तो घोड़े का विशेषण क्या हो जाएगा, काला। ठीक है, जटिल का विलोम, जटिल का विलोम होगा सरल। अगला प्रश्न पूछा गया है, जो देने योग्य है के लिए एक शब्द, तो इसका शब्द, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी देय। अगला प्रश्न है, निम्न में वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। तो देखिए प्रमाणिक नहीं होता, प्रामाणिक होता है। राइट आंसर है ऑप्शन डी। बत्तीसवां प्रश्न देखिए है, दीन दीन शब्द युग्म का सही अर्थ है। देखिए एक दिन का होता है दिवस और दूसरे दिन का अर्थ होता है गरीब। ऐसे ही एक और प्रश्न पूछा जाता है, अली अली, अली यानी कि अ ल पे छोटी ई की मात्रा अली, और एक होता है अली में बड़ी ई की मात्रा। तो जो अली में छोटी ई की मात्रा होती है उसका मतलब होता है भौरा, और जो अली आप लिखेंगे और उसमें बड़ी ई की मात्रा लगाएंगे तो उसका मतलब होता है सखी। बहुत बार पूछा गया है प्रश्न। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में अधिकरण कारक का परसर्ग कौन सा है। बहुत आसान प्रश्न पूछा गया है, इसका सही उत्तर है पर। आपने पढ़ा होगा कर्ता ने कर्म को करण से, इस तरीके से पढ़ा होगा तो ये आपको याद होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में कौन सा शब्द अनेकार्थक है। देखिए यहाँ पे बच्चे अक्सर गलती कर जाते हैं, लोगों को लगता है कि जो पर्यायवाची है वही अनेकार्थी है। नहीं, देखिए अनेकार्थी शब्द का मतलब होता है कि एक शब्दों के कई अर्थ। लेकिन अब जैसे पर्यायवाची में अभी आप ऊपर पढ़ रहे थे, कमल का पर्यायवाची आपने पढ़ा जलज, आपने ऊपर पढ़ा जरज, पंकज, नीरज, तोयज, ये सब क्या है, ये सब पर्यायवाची है कमल के। लेकिन अनेकार्थी शब्द का मतलब होता है बच्चों, जैसे अंबर है तो अंबर के कई अर्थ होते हैं, ठीक है, तो वो अनेकार्थी कहलाएगा। अनेकार्थी और पर्यायवाची में थोड़ा अंतर होता है।
जैसे एक उदाहरण दें आपको, द्विज। द्विज मतलब पक्षी भी होता है, द्विज मतलब ब्राह्मण भी होता है, तो ये आपका अनेकार्थी शब्द होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो देखिए इसमें पुल्लिंग शब्द है क्षमा। आ, मुझे लग रहा है ये गलत है, क्षमा नहीं होगा। क्षमा करना, क्षमा करना, घटना, इसका सही उत्तर होगा मेरे हिसाब से सी, क्षेत्र होगा, क्षमा नहीं होगा। इसको आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन मुझे जहाँ तक पता है क्षमा नहीं होगा, क्षमा स्त्रीलिंग है। सैंतीसवें का आप सब कमेंट में बताइएगा बच्चों, लेकिन इसका मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, इस सैंतीसवें का राइट आंसर होगा क्षेत्र, क्षमा एक स्त्रीलिंग है। ठीक है, ये गलत इस पे टिक लगा हुआ है। चलिए चौंतीसवें का देखिए, निम्न में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, परीक्षा। अगला प्रश्न, निम्न में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो देखिए बहुत आसान सा प्रश्न है, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, गरिमा। अगला प्रश्न देखते हैं, किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है? देखिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, दर्शन। अच्छा एक प्रश्न आपसे पूछता हूं, आंसू, आंसू मतलब जो हम लोग रोते हैं जब तो आंख से आंसू निकलती है ना, ये बताइए एक वचन है या बहुवचन है? कमेंट में बताइएगा जिससे कि पता चले कि आप सबकी तैयारी कैसी है। चलिए अगला प्रश्न है, मैंने विद्यालय जाना है, वाक्य में अशुद्ध अंश है। ये तो बहुत ही आसान प्रश्न था, मैंने कहाँ होगा? आप लोग बोलते हो ना मैं स्कूल, मुझे स्कूल जाना है, तो यहाँ मुझे होगा ना कि मैंने, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न में भूतकाल का उदाहरण है। मैं जाता हूँ, यह तो वर्तमान काल का है। राम घर गया था, तो यही होगा। देखिए भूतकाल का पहचान होता है अंत में था, थे, थी, और वर्तमान काल का पहचान होता है है, वहीं भविष्य काल का होता है गागेगी। तो चालीसवें का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न चिन्ह कौन सा है? बहुत आसान क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन मार्क तो आप लोग बचपन से ही लगाते आ रहे हैं, तो आप लोगों को पता होगा प्रश्न चिन्ह कौन सा है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। वहीं अगर मैं बात करूं ऑप्शन ए की, तो इसको पूर्ण विराम कहते हैं, और ऑप्शन सी में जो है इसको बोलते हैं विस्मयादिबोधक। जैसे हम बोले अरे ये क्या हुआ, अरे उसको क्या हो गया, हे भगवान। तो जब हे भगवान हम बोलते हैं तो ऐसे शब्दों में विस्मयादि बोधक का प्रयोग करते हैं। वहीं जो डी है, डी में जो आपको दिख रहा है एक बिंदु और नीचे कामा, इसको बोलते हैं अर्ध विराम, इसको बोलते हैं। देखिए अल्प विराम अर्ध विराम अलग अलग है। अल्प विराम कॉमा होता है, इंग्लिश में बोलते हैं। अर्ध विराम का मतलब होता है एक बिंदी और नीचे कॉमा। बहुत बारीकी से ध्यान रखिएगा बच्चों। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में भाववाच्य है। भाववाच्य, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, मोहन से बैठा नहीं जाता। और भी उदाहरण आप ले सकते हैं, चिड़िया से उड़ा नहीं जाता। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, आसमान फट जाना मुहावरे का सही अर्थ है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अचानक आफत आ पड़ना। देखिए आसमान फट जाना, एक बात बताइए, क्या आसमान डेली फटता है? कभी-कभी तो जैसे बारिश में देखते होंगे, कभी-कभी तो आपने देखा होगा ना, तो ऐसे ही इंसान के ऊपर आफत रोज़ तो आएगी नहीं, कभी-कभी अचानक से बहुत ज़्यादा आ जाती है। हाँ, हो सकता है कि कभी-कभी लोगों, कुछ लोग होते हैं जिनके ऊपर हमेशा आ जाए, लेकिन आफत हमेशा अचानक से आती है। तो उसी तरीके से आसमान से बादल भी अचानक से फटता है, तो इसको आप को रिलेट करके भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, देखिए निम्न में कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य है? तो देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, जब सवेरा हुआ तब हम लोग बाहर गए। देखिए मिश्र वाक्य की पहचान क्या है, ट्रिक बता रहा हूँ। पहला जो शब्द होगा, पहला वाक्य होगा, उस पर अंतिम वाला वाक्य निर्भर होगा। कैसे? जब सवेरा हुआ, सवेरा हुआ तब हम लोग बाहर गए। ठीक है, तो सवेरा होने पर ही हम लोग बाहर गए, तो लास्ट वाला जो है किस पर निर्भर है? पहले वाले पे, इसे याद रखिएगा। ऐसे ही प्रश्न मिश्र वाक्य कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, स्वावलंबी होने के लिए सही मुहावरा है। तो देखिए स्व मतलब होता है स्वयं, तो स्वावलंबी होना यानी कि स्वयं पर खड़े होना, पैरों पर खड़ा होना। ठीक है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। अब देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है सैतालीसवां, बोए पेड़ बबूल के आम कहाँ से होए। एक बात बताइए, इसका अर्थ क्या हुआ? अगर आप बबूल का पेड़ लगा रहे हैं तो आम उसमें होगा? बिल्कुल नहीं, यानी कि जैसा कर्म आप करेंगे वैसा ही फल मिलेगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न है, लाभ ही लाभ अर्थ के लिए सही लोकोक्ति। देखिए लाभ ही लाभ होना यानी कि पांचों उंगलियां घी में होना। ठीक है, अच्छा, अगला प्रश्न है, मूल पाठ का व्याख्या के साथ अनुवाद कहलाता है। तो देखिए, जब मूल पाठ का व्याख्या की बात की जाए तो व्याख्या का अनुवाद कहलाता है, व्याख्यानुवाद जिसको बोलते हैं। अगला प्रश्न और आखिरी प्रश्न, पचासवां प्रश्न है, ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत है? देखिए, तुक्का मत मारिए बच्चों और रटिए भी मत, समझते चलिए प्रश्नों को, क्योंकि आप प्रश्नों को समझ लेंगे तो ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। यहाँ देखिए प्रश्न पूछ रहा है, ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत है? तो देखिए, आपको सबसे पहले उत्तर प्रदेश का मैप याद होना चाहिए। उत्तर प्रदेश का मैप आप जब देखेंगे तो ब्रज कहाँ पड़ता है? यूपी के पूर्वी भाग में, यानी कि जो राजस्थान का बॉर्डर है, राजस्थान, हरियाणा, ये सब जो दिल्ली वाला इधर पड़ता है, सहारनपुर, ठीक है। आप जब देखेंगे मैप में शामली, तो इधर आपका ब्रज पड़ता है, यानी कि मथुरा, वृंदावन आपका उधर पड़ता है। तो देखिए, अब आपको ऑप्शन में क्या है, पहाड़ी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी हिंदी। तो यूपी का ये पश्चिम भाग है। जब आप मैप देखेंगे तो मैप में आपका राइट वाला साइड होता है ईस्ट, लेफ्ट वाला साइड होता है वेस्ट, और ऊपर वाला पोर्शन होता है नॉर्थ, और नीचे वाला पोर्शन होता है साउथ। ये मैप देखने का तरीका होता है। तो इसमें जब आप देखेंगे तो यूपी का जो नॉर्थ वाला पोर्शन है उधर आपका मथुरा वृंदावन पड़ता है। तो इससे आपको पता चला कि ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आती है, वो आती है पश्चिमी हिंदी। राइट आंसर है ऑप्शन सी। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने प्रश्न को अच्छे से समझा होगा। देखिए, रटेंगे तो कभी आप चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे, लेकिन अगर आप समझ के क्वेश्चन को करेंगे तो आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। तो इसलिए प्यारे बच्चों, बस एक ही बात कहूँगा, रटिए मत। दूसरी बात, जैसे संधि है तो संधि कितने प्रकार के होते हैं, संधि का तरीका क्या है उसको सीखिए। यकीन मानिए, संधि से जुड़े हुए प्रश्नों को मत देखिए, प्रश्नों को आप हल करेंगे तो दो चार दस आप कर सकते हैं, बेशक आप कर ले जाएंगे, दस बीस पचास कर ले जाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आप फंस जाएंगे। लेकिन वही अगर संधि के तरीके को पढ़े रहेंगे, समझे रहेंगे, तो आप एक दो नहीं, हज़ार दस हज़ार कितने भी क्वेश्चन मिले आप सबको कर ले जाएंगे। तो कहने का मतलब तरीके को सीखिए, चाहे तद्भव हो, तत्सम हो, उपसर्ग हो, प्रत्यय हो, किसी भी चीज़ को पढ़िए, एक नहीं दो बार पढ़िए। एक बार पढ़ने से अगर कोई विद्वान हो जाता तो इस पृथ्वी पे हर आदमी विद्वान ही हो गया होता।
आई बात समझ में आप सबको? तो इसलिए बार बार पढ़िए, बार बार पढ़ेंगे तो आपको खुद ही चीज़ें समझ में आने लगेंगी। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ना अच्छा लगे तो डिसलाइक करिएगा और कमेंट में जो भी होगा ज़रूर बताइएगा आप सब। तो आज के लिए हमें बस इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।